क्या आपके साथ भी ऐसा होता है कि जो आपका पार्टनर है वो आपको अटेंशन नहीं देता है उसको फरक नहीं पड़ता कि कोई बात तुम्हें अच्छी लग रही है या कोई बात तुम्हें बुरी लग रही है अगर ऐसा होता है तो आज मैं आपको पांच टिप्स ऐसे बताने वाला हूँ जो कि अगर आपने समझ लिए तो जो आपका पार्टनर है आपके लिए सच में जान भी देदेगा और इतनी अटेंशन देगा ना कि आप पागल हो जाएंगे छोड़ी बात हैं याद जरूर रखना सबसे पहली चीज कि कभी भी थैंक्यू बोलने से ना मलब थैंक यू नहीं बोलना है, Always को अप्रिशैट करना है अप्रिशैट करने से ना क्या होता है कि उसको खुषी मिलती है relationship में हम यही सोचते हैं कि मुझे खुषी चाहिए, मुझे अच्छा पल चाहिए, मुझे relationship से खुषी चाहिए चाहिए हम कभी देने की नहीं सोचते relationship में दोनों लोगों को खुशी मिलने चीए, जितनी खुशी के हगदार आप हो उतना ही वो सामने वाला इंसान भी है तो उसको खुश करने के लिए अगर आप उसको appreciate कर सकते हैं तो इससे अच्छी बात कोई भी नहीं हो सकती तो उसको please appreciate किया करिए चोटे-चोटे काम वो जो भी करता है चोटे-चोटे चीज जो आपको खुश करने के लिए करता है उसको appreciate आपको कर देना चीए क्योंकि अगर आप खुश होना चाहते हैं तो वो भी होना चाहता है और अगर सामने वाला खुश रहेगा तो always हो आपको हमेशा खुश रखने की कोशिच करेगा और आप भी खुश रहोगे ही रहोगे point number two कि हमेशा खुश रहो उसको दिखाओ कि तुम उस relationship में रहकर खुश हो इससे क्या होता है कि आप सामने वाले को respect देते हो लेकिन जब हम relationship में आते हैं जब सामने वाले इंसान हमारे proposal को accept कर लेता है फिर हम इससा बाते बोलना छोड़ देते हैं और दिखाना छोड़ देते हैं कि मैं तुम्हारे साथ अच्छा feel करता हूँ खुश हूँ तुम्हारे साथ देखो एक pressure build up हो जाता है अगर हम दोनों मालो relationship में है मतलब मेर साथ नहीं है तुम किसी और के साथ हो ठीक है और वो इंसान खुश नहीं है तो तुम्हारे उपर एक pressure build up होगा ना कि वो क्यों नहीं है खुश क्या मैं उसको खुश नहीं रख पा रहा हूँ तुम्हारे खुशी का reason कोई और ही है तो उसको दिखाओ कि तुम खुश हो और यह आपके ना relationship में चांद और तारे निकाल देगा बतार हो मैं तुम्हें point number 3 कि तुम उसके सबसे बड़े fan बन जाओ सबसे बड़े cheerleader बन जाओ fan बनने से मेरा मतलब क्या है fan बनने से मेरा मतलब यह है कि तुम्हें उसको ना cheer up रखना है हमेशा कभी भी ऐसा नहीं होना चाहिए कि अकर उसको कोई चीज बुरी लग रही है तो वो बुरी लगने वाले चीज़ किसी और के साथ discuss करे the moment ऐसा होता है आपका relationship पूरा खराब होने लग जाता है third person की entry आपको नहीं होने देनी है हम हमेशा है शिकायत करते है कि वो इंसान मुझसे जादा attention भाव किसी और को देता है ऐसा इसलिए हो पाए है क्योंकि आपने ऐसा होने दिया है अगर आप उसको खुश रखते हैं आप उसके लिए हमेशा available रहते I mean relationship बनने के बाद तो आप available रही सकते हो अगर आप उसको motivate करते हो उसकी बातों को सुनते हो उसके चिट-चिलेपन को सुनते हो उसको handle करते हो उसको motivate करते है तो पक्का वो आपके साथ हमेशा रहता लेकिन क्योंकि आपने ऐसा किया नहीं है तो अपने जो जब भी demotivated होता है तो कहीं किसी और सी बात करता है और कोई और ही उसको motivate करता है तो आपको बुरा लगता है तो समझो इस चीज को आप हमेशा उसके fan बने रहो उसको motivate करते रहो अगर आप उसको motivate करोगे अगर आप उसको खुश रखोगे तो इनसान भी आपको खुश रहेगा तो important चीज यह है कि आपको उसकी बातों को सुनना चाहिए Point No.4 कि उसको इतना comfortable रखो न कि वो आपसे कुछ भी बाते शेयर कर ले एक तुम्हें example देता हूँ कि हम अक्सर ना गुसा हो जाते हैं हम अक्सर ना बुरा मान जाते हैं अगर relationship में एक बंदा दूसे बंदे की बात का बुरा मान लेता है तो पता इससे क्या होता है वो सामने वाला ये समझ जाता है कि इससे ये बात आगे से कहना ही नहीं है क्योंकि अगर मैंने कहा तो ये बुरा मान जाएगा मुफ लाके बैठ जाएगा फिर उसको मना हो फिर रिलेशनिजिप खराब होता जाएगा वही फायदा नहीं है तो इससे के गैप आ जाता है सामने वाले इंसान अब आपको वो चीज़े नहीं बताएगा कहने के अपने दिल में रखते जाएगा रखते जाएगा और अगर वो दिल में रखते जाएगा रखते जाएगा रखते जाएगा तो कभी तो गुबारा फूटेगा ना और जो फूटेगा पापा होता है एक रिलेशन जी वैसा ही होना चीह कि पैरेंस हमेशा एजा फ्रेंट रखें अपने बच्चों को अगर ऐसा रखते हैं तो तभी बच्चे अपने फ्रेंट या निकि अपने ममी पापा को कोई बात शेयर कर सकते हैं अगर ममी पापा डाटने लगेंगे तो घंटा हो बच्चा कभी भी अपने बाते नहीं बताएगा पॉइंट नमबर फाइव जो कि इन चारों पॉइंट से थोड़ा सा लगा है बहुत ही अलग सा पॉइंट आ बोलोगी यह अचानक से इसने कहा गया दिया लेकिन समझने वा होगे तुम मतलब वो तुम्हाइज साथ comfortable हो सकती है वो तुम से कुछ भी बात कर सकता है लेकिन सर पे मत चड़ाओ अगर तुम सर पे चढ़ा लेते हो ना तो इनसान फिर बहुत गलत धरकते करते हैं तो आपको हमेचा लोगों को उतना ही भाव देना चाहिए जितना की व हमेचा तुम्हारे बिना मर जाओंगा तुम्हारे बीना मेरा क्या होगा मैं तो भाई तुम्हारे बीना मेरा एक पल नहीं कड़ता है तो ऐसे